दोस्तों चैनल में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आप सभी के मोबाइल फोन के अंदर internet Data बटन तो होगा ही, जो सभी मोबाइल फोन के अंदर होता है। दोस्तों ये जो internet Data बटन आप जो देख रहे हो ना, इस पे यदि आप दो बार दबाते हो ना तो आप अपने मोबाइल फोन की वन जी internet Data को आप पूरे चौबीस घंटा लगातार भी इस्तेमाल करोगे ना, फिर भी internet Data खत्म होने का नाम ही नहीं लेगा। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। अगर दोस्तों आप अपने मोबाइल की वन जीबी internet Data बहुत ही जल्दी जल्दी खत्म हो जाता है और आप इससे परेशान रहते हो ना, तो आज ये गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखना, दो से तीन मिनट का वीडियो बनेगा, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने मोबाइल की वन जीबी internet Data को आप पूरे चौबीस घंटा लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि कुछ ऐसे ट्रिक के बारे में बताऊंगा, कुछ ऐसे खुफिया राज और सेटिंग के बारे में बताऊंगा जो मोबाइल के internet Data बटन के अंदर छुपा हुआ है, जो दो बार दबाते ही आपको ये सेटिंग दिखने को मिल जाएगा। अभी दबाओगे तो कोई काम नहीं करेगा, वीडियो को पूरा देखना तभी आप लोग को समझ में आएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम sitare और आप देख रहे हो hoga toga YouTube channel. तो दोस्तों देख सकते हो मेरा मोबाइल फोन, और जैसे कि मैंने आप सभी को बताया कि आप सभी के मोबाइल के अंदर internet Data बटन यानी कि मोबाइल Data भी आपको मिल जाता है। यदि आप इस internet Data बटन पर दो बार दबाते हैं ना, तो आप अपने मोबाइल की वन जीबी internet Data को पूरे चौबीस घंटा लगातार इस्तेमाल भी करोगे ना, फिर भी internet Data खत्म होने का नाम ही नहीं लेगा। अगर आप ये सभी ट्रिक के बारे में सीखना चाहते हो ना, तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, इस वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कीजिएगा। फ्री होता आज का जो वीडियो ना बिल्कुल कमाल का यूनिक है, तो लाइक करके सपोर्ट कीजिएगा। ये जो लाल वाला बटन देकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल पे क्लिक ऑल पे सेट कर दीजिएगा। इस वीडियो को शेयर करके कमेंट के अंदर जो ना आपको क्या लिखना होगा, Data लिखना होगा, ठीक है, Data trick लिखना होगा। तो बस ये छोटी से काम करने के बाद दोस्तों आपको मैं बता दूं कि मोबाइल के internet Data बटन को दो बार दबाते ही कैसे आप अपने मोबाइल की वन जीबी internet Data को पूरे चौबीस घंटा आप लगातार यूज कर पाएंगे। तो सबसे पहला मैं आपको ट्रिक बता देता और सेटिंग बता देता जो काफी खतरनाक सेटिंग है, जो आप अपने मोबाइल के internet Data बटन को जैसे आप ऑन करते हो ना दबा करके, तो एक बार होल्ड करना, ठीक है। और जैसे आप होल्ड करोगे ना, होल्ड करने के बाद आप सेटिंग के अंदर जाएंगे, जो कंपनी वाले खुद सेटिंग देते हैं हमको, मैं खुद पैदा नहीं करता हूं, ये कंपनी वाले खुद सेटिंग देते हैं, जो आप लोग को नहीं मालूम होता कि कैसे आप अपने मोबाइल के internet Data को बचा सकते हैं। आप मूवी देखो youtube पे या कुछ भी देखो, कुछ भी आप गेम खेलो, डाउनलोड करो एप्लीकेशन को या मूवी को या गाना को, फिर भी internet Data जो ना, जो पहले आपका internet Data ज्यादा लेता ना, वो आपका नहीं लेगा अगर आप ये सेटिंग करते हो तो। जी हाँ, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा मोबाइल डेटा यूजिंग। जी हाँ, मोबाइल डेटा यूजिंग, सबसे ज्यादा Data कौन एप्लीकेशन यूज करता है, तो सबसे पहले ये पता लगाना है और आपको उसको बंद भी करना। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूं और जैसे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका मोबाइल का internet Data सबसे ज़्यादा कौन सा एप्लीकेशन लेता है वहां पे मैं देखने वाला हूं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आज आज का डेट का जो Data देख सकते हैं, मोबाइल को मैंने यूज़ भी नहीं किया हूँ। सुबह से जैसे कि दस बज के बारह मिनट हो रहा है तो मोबाइल को इस्तेमाल नहीं किया, मोबाइल सिर्फ लॉक था, लेकिन फिर भी देख सकते हैं कि ये एप्लीकेशन और youtube हो गया, एंड्रॉयड हो गया, प्ले स्टोर हो गया, ये सारा का सारा एप्लीकेशन यहाँ पे Data यूज कर रहा है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको जैसे कि इस पर क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस सेटिंग को बंद करके, सॉरी इस सेटिंग को ऑन करके दोस्तों यहाँ पे आपको नजर आता होगा allow data using well be data saver is on, ठीक है, इसको ऑन कर देना होगा। ऑफ क्यों करते हो भाई, जब कंपनी वाले सेटिंग देता है कुछ सोच समझ कर देता होगा सेटिंग की भाई इस सेटिंग को ऑन करने से क्या होगा कि आप अपने मोबाइल के internet Data को बचा सकते हैं। जी हाँ, जो internet Data बैकग्राउंड में लेता है, मोबाइल को यूज भी नहीं करते, एप्लीकेशन को यूज भी नहीं करते, फिर भी आपका मोबाइल का एप्लीकेशन जो है ना पचास एम बी, सौ एम बी ऐसे करके बिना यूज करने आपका Data लेता है, तो ये फालतू का हो गया ना। तो आपको इस सेटिंग को बंद करना होगा जो मैंने आपको बता दिया सबसे पहला सेटिंग जो काफी कमाल का सेटिंग है। जी हाँ, तो इस सेटिंग को बंद करना काफी जरूरी है। जो यहाँ पे काफी सारा एप्लीकेशन मिल जाएगा जो आप अपने हिसाब से जो है ना सेटिंग को बंद कर देना होगा। तो ये था पहला सेटिंग मैंने आपको बता दी जो काफी यूजफुल सेटिंग है जो आप लोग को पसंद आया होगा। बात करेंगे यहाँ पे दूसरा सेटिंग के बारे में। दोस्तों ये जो दूसरा सेटिंग है ना बिल्कुल अल्टीमेट है, बिल्कुल खतरनाक है, यूजफुल सेटिंग है जो आप अपने मोबाइल के internet Data को इतना ज्यादा बचाएंगे, इतना ज्यादा इंक्रीज कर पाओगे जो आपका माइंड को ब्लॉक कर देगा। जितना जाओ मूवी डाउनलोड करो, मूवी देखो, चाहे वो गेम डाउनलोड करो, गेम खेलो, ऑडियो सुनो, कुछ भी करो, फिर भी internet Data खत्म नहीं होगा। लेकिन ये सेटिंग करना काफी जरूरी है और हर सेटिंग का अलग अलग मतलब होता है, हर ट्रिक का अलग अलग यूज होता है जो आप लोग को पता होना चाहिए, जो internet Data बटन के अंदर छुपा हुआ। दूसरे नंबर का जो ट्रिक और सेटिंग बताने वाला, जैसे कि आप नीचे में इसी सेटिंग के अंदर नीचे जाएंगे ना, अल्ट्रा Data saving मोड होगा। जी हाँ, अल्ट्रा Data saving मोड आपको नाम से ही पता चल गया कि कितनी यूजफुल और कितना कमाल का सेटिंग है जो आप लोग को पता होना चाहिए, जो आप लोग नहीं जानते हैं। तो इस सेटिंग को क्लिक करेंगे ना, यहाँ पे एक बार दबाएंगे ना, और जैसे दबाने के बाद इस सेटिंग को ऑन कर देना होगा और यहाँ पे अनेबल कर देना होगा, क्योंकि ऑफ करके रखते हैं जो कोई मतलब नहीं होता, जो हर सेटिंग का अलग अलग यूज होता है। जो मैं खुद यार मैं कहीं सफर में जाता हूँ, कहीं ट्रैवल करता हूँ ना, तो इस सेटिंग को यूज करता हूँ ताकि मेरा internet Data जो ना लंबे समय तक यूज करे, बार बार रिचार्ज करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आजकल रिचार्ज काफी महंगा हो गया, तो आपको सेविंग करने की जरूरत पड़ेगा जो इस सेटिंग काम आने वाला है। तो जैसे ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मिलेगा डेटा कंपेरिजन होगा। जी हाँ, डेटा कंपेरिजन होगा, इस पे क्लिक करना होगा और जैसे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये सेटिंग ऑफ होगा तो ऑन कर देना होगा। और जैसे ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि इमेज सेविंग होगा, वीडियो सेविंग होगा और यहाँ पे ऑडियो सेविंग होगा। तो इससे भी, इस तीनों सेटिंग का क्या मतलब है, इस तीनों सेटिंग का क्या मतलब है, मैं आपको इसका मतलब बता देता हूं। ऑन करने से इसका Data कैसे बचेगा वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। जैसे कि फॉर एग्जांपल कि आप कोई भी सोशल मीडिया से वीडियो को डाउनलोड करते हैं, चाहे फोटो को डाउनलोड करते हैं, चाहे ऑडियो को डाउनलोड करते हैं या सुनते हैं या आपको देखते कुछ भी करते, ठीक है। तो मान के चलो कि कोई इमेज आपने डाउनलोड किया जो 10 एमबी का, ठीक है, तो 10 एमबी का आपने वीडियो कोई भी इमेज फोटो को डाउनलोड किया तो आपके मोबाइल के इंटरनेट 10 एमबी ही लेगा। लेकिन अगर आप ये सेटिंग को ऑन कर देते हो ना, और जैसे ऑन करने के बाद डन पे क्लिक कर देते हो ना, यहाँ पे एडजस्ट वगैरह करने के दिखने को मिल जाएगा मीडियम, ठीक है, आप हाई वगैरह भी कर सकते हो। तो यदि आप यहाँ पे हाई कर देते हो ना, हाई करने के बाद यदि आप मीडियम करोगे या हाई करोगे ना, तो क्या होगा कि जो फोटो आपने 10 एमबी का आपने डाउनलोड किया ना, तो आपके मोबाइल के अंदर जो एमबी कितना लेगा मालूम है, अगर आप हाई कर देते हो ना तो 5 एमबी लेगा, तो 5 एमबी का सेविंग हो गया। यदि आप इसको जो है ना यहाँ पे मीडियम कर देते हो और कोई भी फोटो जो है ना 10 एमबी का है और उसको डाउनलोड करेंगे ना, तो आपका मोबाइल का जो internet Data कितना लेगा, मान के चलो मतलब कि अढ़ाई अढ़ाई एमबी लेगा या तीन एमबी, ऐसे कुल मिलाकर आपको लेने वाला है। तो आपका फोटो का क्वालिटी भी डिक्रीज नहीं होगा, लो नहीं होगा, आपका वैसा का वैसा फोटो क्वालिटी होगा, लेकिन आपका internet Data जो ना बिल्कुल सेव होगा। जी हाँ, तो इस सेटिंग का ये मतलब जो आपको मैंने बता दिया कि कंपैरिजन मतलब कि डेटा कंपैरिजन कर सकते हो, उसको जो ना डेटा को बिल्कुल लो लेगा आपका। तो इस सेटिंग का ये मतलब जो हर ट्रिक का हर सेटिंग का अलग अलग यूज होता है, जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन कर दिया, जो आप लोग को समझ में आ गया होगा, जो यहाँ पे पढ़ भी सकते हो, ठीक है, जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया। बात करेंगे यहाँ पे तीसरा नंबर का सेटिंग के बारे में, तीसरा नंबर का ट्रिक के बारे में। दोस्तों ये जो तीसरा नंबर का मैं ट्रिक और सेटिंग में आपको बताने जा रहा हूं, youtube के अंदर छुपा हुआ। अगर दोस्तों आप सभी को पता हो कि youtube का क्रेज हम सभी के पास है, आप लोग भी youtube से जो ना मूवी देखते होंगे या आप टेक वीडियो जैसे कि मेरा वीडियो देखते होंगे तो उसमें भी तो डेटा लगता ही है, लेकिन मेरा वीडियो देखते हो ना तो उसके अंदर जो डेटा है ना काफी ज्यादा लेता होगा। लेकिन एक सेटिंग बताऊंगा जो कंपनी वाले जो है ना youtube वाले ना एक अभी अभी लॉन्च किया, जो बिल्कुल कमाल का यूजफुल सेटिंग है, जो आपको ऑन करना काफी जरूरत है। जी अगर आप मूवी देखते हो या मेरा वीडियो देखते हो, चाहे वो कॉमेडी कोई सा भी youtube पे वीडियो देखते हो ना, तो आपका ये सेटिंग काफी काम आने वाला है। जो आप जितना मर्जी youtube पे वीडियो देखो फिर भी internet Data जो ना खत्म होने का नाम ही नहीं लेगा। तो आपको क्या करना है, youtube ऐप के अंदर जाना पड़ेगा और जैसे youtube ऐप के अंदर जाके ना तो ये जो प्रोफाइल देख रहे हैं ना, प्रोफाइल प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। और जैसे प्रोफाइल पे क्लिक कर देते हैं ना, जैसे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग मिल जाएगा, सेटिंग पे आपको जाना पड़ेगा। जाने के बाद यहाँ पे data saving होगा, इस पे क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद आपको एक एक करके सेटिंग ऑन करने की जरूरत नहीं, सिर्फ आपको ऊपर में ऑन करना है, बस ये सभी सेटिंग ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। जो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो भी क्वालिटी होगा वो आपका क्वालिटी वही रहेगा, लेकिन डेटा डिक्रीज होगा। जो भी आप डाउनलोड करेंगे तो उसका क्वालिटी वही रहेगा, लेकिन डेटा डिक्रीज होगा। सब कुछ यहाँ पे आपको डिक्रीज कर देगा, लेकिन जो भी आपका क्वालिटी आप पहले था वही आपका क्वालिटी बना रहेगा, लेकिन आपका डेटा काफी ज्यादा बचने वाला है। तो इस सेटिंग से ये मतलब होता है जो आप लोग करना काफी जरूरी है। बात करेंगे एक और सेटिंग के बारे में जो काफी यूजफुल है, जैसे कि ऑटो प्ले। ऑटो प्ले पे जाकर के इसे आपको ऑन कर देते हो ना, ऑन करने के बाद क्या होगा कि जैसे आप ऑटोमेटिक वीडियो प्ले होता रहता ना, जैसे कि फीड में होम पेज पे जो ऑटोमेटिक वीडियो चलते रहता ना, तो इसमें भी डेटा लेता है, ठीक है। तो आप इसे ऑन करेंगे ना तो वो बंद हो जाएगा। तो इस सेटिंग से ये फायदा होता है जो आपको पता होना चाहिए, जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया। बात करेंगे यहाँ पे लास्ट वाला सेटिंग के बारे में बता देता हूँ, जो काफी खतरनाक सेटिंग है, बिल्कुल यूजफुल सेटिंग है, जो आपको पता होना चाहिए। अगर आप कहीं से फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट कुछ भी आप फोटो को या वीडियो को या मूवी को डाउनलोड करते हैं ना, तो एक ऐसी एप्लीकेशन जिसका नाम है google फोटो, उसके अंदर अपडेट होता रहता है, अपलोड होते रहता है। अगर दोस्तों कोई भी फालतू वीडियो हो गया, फालतू फोटो हो गया, चाहे कुछ भी हो गया, फालतू चीज वो अपलोड होगा तो कोई मतलब नहीं है, आपका डेटा भी चला जाएगा और कोई मतलब नहीं है उस फोटो का। तो मैं आपको बता देता हूँ उस सेटिंग का कैसे बंद कर सकते हैं। जैसे कि google फोटो है, google फोटो में क्या होता है कि जो भी फोटो आपके पास रहेगा ना गैलरी के अंदर, वो बैकअप यहाँ पे बनाता है, बैकअप वगैरह यहाँ पे बनाता है, ताकि आप मोबाइल चोरी भी हो जाएगा ना तो ईमेल से फोटो को ले सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे वीडियो होता है, फोटो होता है, डॉक्यूमेंट है जो फालतू होता है, जो आप अपलोड करने की जरूरत नहीं है। जी हाँ, आप डेटा को बचाना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, प्रोफाइल के अंदर जाना होगा, सेटिंग के अंदर जाना पड़ेगा और यहाँ पे आपको देखें बैकअप अप एंड सीन होगा, इस पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों मोबाइल डेटा यूजिंग पे जाना पड़ेगा। जाने के बाद यहाँ पे अनलिमिटेड होगा, तो ये सेटिंग आपके फोन के अंदर ऑन होगा। तो आप बैकअप लेना चाहते तो आप अनलिमिटेड पे मत क्लिक करना, यहाँ पे पाँच एमबी से लेकर के दस एम बी या तीस एम बी, तो मैं दस एम बी डाल दूंगा। दस एम बी डालने के बाद क्या होगा कि मैं जो भी फोटो या वीडियो या कुछ भी ऑडियो फाइल कुछ भी मैं यहाँ पे कोई भी सोशल मीडिया कहीं से भी डाउनलोड करूंगा ना, तो क्या होगा, ऑटोमेटिक अपलोड तो होगा इस एप्लीकेशन के अंदर, google फोटो ऐप के अंदर अपलोड तो होगा, बैकअप तो बनेगा, लेकिन सब कम से कम मेरा दस एम बी यूज़ करेगा, उससे ज़्यादा यूज़ नहीं करेगा। जितना भी फोटो डाउनलोड करो या कुछ भी करो उतना ही एमबी लेगा, उससे ज़्यादा एमबी नहीं लेगा। इससे आपका फ़ायदा काफ़ी ज़्यादा होने वाला, जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया हूँ। तो हर सेटिंग का अलग अलग यूज़ है, अलग अलग मतलब है, जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, जो आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चलो सब्सक्राइब करके बेल पर ऑल प्रेस कर देना। दोस्तों फिर मिलेंगे दोस्तों वीडियो में, अपना ख्याल लेकर, take care and good bye.